अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम है Muneeb रहमान और ECG का ये दूसरा lecture है जिसमें मैं आपको अब बताऊंगा वेव्स के बारे में। जो मैंने पिछली वेव्स के थोड़ा इंट्रोडक्शन आपको दिया था, अब उसकी एक्सप्लेनेशन के बारे में बताऊंगा। वेव्स, ECG का इंट्रोडक्शन और ECG की क्लिनिकल सिग्निफिकेंस, ये सब कुछ जेपी की पेज नंबर 551 में लिखा हुआ है। मेरा काम है आपको अंडरस्टैंड करवाना कि उसमें जो बातें लिखी हुई हैं उसका एक्चुअल में मीन क्या है जिसको हम प्रैक्टिकल लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। तो अब वेव्स पर आते हैं। ECG की जो एक नॉर्मल वेव होती है वो इस तरह की होती है, एक इंटरवल है जो ज़ीरो से लेकर तकरीबन वन सेकंड तक या zero point one, zero point eight second तक पूरा हो रहा है। ये एक पूरा वेव सेगमेंट है और इस वेव सेगमेंट को हम ECG की नॉर्मल वेव कहते हैं, ठीक है। तो इसको मैं आज एक्सप्लेन करूंगा एक्चुअल में है क्या। तो मैंने आपको कुछ टर्म्स बताई थी P Q R S T. तो सबसे पहले हम पी की तरफ चलते हैं। This segment is called P, this is called Q, this is called R, फिर इसके बाद P Q R और ये नेगेटिव में S है, फिर ये T और फिर सो ऑन, इस तरह चलते जाएगा। अब बेसिकली हम अगर P की तरफ आएँ, अगर चलें पी को भी छोड़ें, अभी हम ग्राफ को पहले स्टडी करते हैं। ग्राफ एक्चुअल में क्या है, ये ज़ीरो रीडिंग है, ये ज़ीरो रीडिंग है, मीन्स ज़ीरो टाइम ज़ीरो एम्पलीट्यूड पे हमें कोई वेव नहीं मिली हुई। अभी ये आइसो इलेक्ट्रिक है हमारा heart का कंडक्शन सिस्टम। सबसे पहले क्या होगा, depolarization of atrial musculature. Depolarization का मतलब यहाँ ये है कि पोलराइजेशन कंप्लीट हो जाती, स्टार्ट हो जाती है heart के मस्कुलेचर की, मतलब कि कार्डियक मसल की। डीपोलराइजेशन जब क्या होता है, सोडियम की जो इनटेक या इनफ्लक्स होती है वो होना शुरू हो जाती है, ठीक है। सोडियम की इनफ्लक्स की वजह से heart का जो एक्शन पोटेंशियल है वो एक्टिवेट होता है और डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रियल मस्कुलेचर होती है, और which is donated by P wave. P wave at the start atrial depolarization, ठीक है। इसका जो ड्यूरेशन है वो 0.1 सेकेंड्स है। तो ये मैंने आपको ग्राफ के बारे में बताया था, जो छोटी लाइंस है वो 0.04 की होगी, ठीक है ना। तो ऑब्वियसली 0.1 ये पी वेव बन रहा है और ये पूरी वेव जो है ज़ीरो, पूरा जो ये फाइव लाइंस के बाद है वो 0.2 के इक्वल है। तो P wave 0.1 second इसका इंटरवल है और इसका जो कॉज है एट्रियल डीपोलराइजेशन, ठीक है। फिर आगे आती है Q R S. Q R S ये एक पूरा सेगमेंट है, वो पूरा कॉम्प्लेक्स है वेव्स का। तो ये स्टार्ट फ्रॉम क्यू, क्यू से स्टार्ट होता है और एस से एस पे ख़त्म होता है। बारी बारी मैं आपको बताता हूँ। Q, Q is a negative wave, P is a positive wave, ऊपर जा रही, Q is a negative wave. ये नेगेटिव इंटरवल है और नेगेटिव इंटरवल का मतलब यहाँ डीपोलराइजेशन नहीं रीपोलराइजेशन हो रही है। जहाँ पर नेगेटिव होगा वहाँ पर रीपोलराइजेशन होगी। तो डीपोलराइजेशन के बाद अगला स्टेप होता है रिपोलराइजेशन ऑफ एट्रियल मस्कुलेचर।
रिपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया हो रही है, पहले डीपोलराइजेशन हो रही थी, अब रिपोलराइजेशन होगी ताकि नेक्स्ट जनरेशन बीट जनरेट हो। तो रिपोलराइजेशन के बाद फ़ौरन ही एक अब एक पीक पे आर वैल्यू जाएगी, जो हमारे पास एक्चुअल में डीपोलराइजेशन होगी वेंट्रिकुलर मसल्स की, मतलब कि हार्ट के निचले पोर्शन की, और वो इतनी ज़्यादा होगी कि वो पॉजिटिव 0.8 या 1 तक मिली वॉल्ट्स तक जाएगी, जिसको हम कहते हैं एक्चुअल में एक्चुअल में हम इसको कहते हैं active membrane potential of heart. तो ये आर हो गया। अब आर के बाद एक डेप्थ में दोबारा एक नेगेटिव वेव जाएगी जिसको हम एस से डिनोट करेंगे, ये एस वेव है, और फिर हमारे पास आ जाती है टी वेव, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास अब इन सबको बारी बारी देखते हैं। इस पूरी वेव का जो एक कम्प्लेक्स है, इसका ड्यूरेशन शॉर्ट है लेकिन इसका एम्पलीट्यूड लॉन्ग है, तो इसको 0.08 और 0.1 इसका टाइम है। और क्यू वेव की जो जो वॉल्ट्स हैं, जो एम्पलीट्यूड है वो 0.1 है, आर का 1 है और एस का 0.4। अब टी एक इंडिविजुअल वेव है जो एस के फ़ौरन बाद स्टार्ट नहीं होती, एक आइसो इलेक्ट्रिक पोर्शन आता है एस के बाद, एक आइसो इलेक्ट्रिक पोर्शन, ये देख लें, ये this is called isoelectric portion, जहाँ पर कंडक्शन नहीं होगी बिल्कुल भी। यहाँ पर हमारा हार्ट रेस्टिंग स्टेट में होता है और ये बहुत थोड़ा माइनर होता है। अब इनकी क्लिनिकल सिग्निफिकेंस ऐसे है कि अगर ये वाला ड्यूरेशन ज़्यादा हो जाए, जो ड्यूरेशन 0.3 है, अगर ये हो जाए 3 सेकेंड पे तो इंसान की डेथ हो जाएगी क्योंकि हार्ट पंप करना बंद हो जाएगा। और अगर ये 0.3 से 0.5 हो गई तो हमारा ब्लड प्रेशर लो हो जाएगा। ये इसकी क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है। और अगर ये बहुत कम हो जाए 0.1 तो हमारे पास arrhythmia हो जाएगा, हमारा हार्ट का रिदम ख़राब हो जाएगा। तो T wave end of S के बाद टी वेव आता है जो आइसोइलेक्ट्रिक पोर्शन के बाद आता है, which is called deep ventricular depolarization, time 0.2 seconds है। अब कुछ इंटरवल्स हैं, P R Q T intervals मैंने बताया था जो टाइम होता है, इनकी सिग्निफिकेंस हम इनको क्यों पढ़ते हैं। पी से लेकर क्यू तक जो टाइम है उसको हम कहते हैं पी आर इंटरवल, ठीक है ना। पी से क्यू जो इंटरवल है उस टाइम को हम कहते हैं पी आर इंटरवल। तो ये एट्रियल डीपोलराइजेशन मैंने बता दिया था कि पी जो होता है एट्रियल डीपोलराइजेशन और कंडक्शन ऑफ एवी नोड। जब एवी नोड जो एस ए नोड के बाद जो एवी नोड है जब वो कंडक्शन स्टार्ट करेगा तो हमारे पास पी से लेकर जो क्यू वेव है वो जनरेट होगी। पी वेव तो बेसिकली एस ए नोड से जनरेट होगी, लेकिन जब एवी नोड पे जब कंडक्शन जाएगी तो वो पी से लेकर क्यू वाली वेव जनरेट करेगा, जिसको हम कहते हैं पी आर इंटरवल। टाइम है 0.18 सेकंड। अगर ये इंटरवल डिले हो जाए तो डिले इन हार्ट बीट और delay in heart beat arrhythmia या हाइपरट्रॉफी ऑफ एवी नोड हो जाता है। तो क्यू टी इंटरवल वही चीज़ क्यू से लेकर टी तक एक लॉन्ग है, इसके अंदर एक कॉम्प्लेक्स भी हमारे पास आ रहा है which is called Q R S complex. Q से लेकर टी तक, क्यू से लेकर टी तक एक वेव इंटरवल बन रहा है, मतलब कि टाइम ड्यूरेशन, और इस इंटरवल के दरमियान एक कॉम्प्लेक्स भी आ रहा है क्यू आर एस। इसकी सिग्निफिकेंस ये, अगर क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स की जो एम्पलीट्यूड है वो कम हो जाए, आर का एम्पलीट्यूड, तो हमारे पास एक्टिव मेम्ब्रेन पोटेंशियल भी कम होगा और इन जनरल हमारा ब्लड प्रेशर लो होगा, जो हमारा ब्लड फ्लो है वो वीक ब्लड फ्लो हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, ये यूजेस ऑफ ECG हैं। इसके अंदर heart rate, heart rhythm, abnormally electrical conduction, ischemia, ischemia कहते हैं पुअर ब्लड फ्लो, ठीक है ना। Heart rate, heart attack, heart attack, myocardial infarction, coronary artery की वजह से। तो इस्कीमिया की मैं बात करता हूँ, अगर Q R S interval delay हो जाए तो इस्कीमिया मतलब कि पुअर ब्लड फ्लो, जो बॉडी के पार्ट्स हैं उसमें ब्लड फ्लो कम जाएगा और वो ब्लूइश अपीयरेंस देंगे, ठीक है। और ये एनीमिया भी का एक कॉज है, ठीक है। एस टी सेगमेंट, ये एक सेगमेंट है एस टी से लेकर, इसमें आइसो इलेक्ट्रिक पोर्शन आएगा, इस वजह से आइसो इलेक्ट्रिक पोर्शन मैंने लिख दिया है, जिसमें कंडक्शन शो नहीं करेगा और 0.08 इसका इंटरवल होगा। आई होप आपको ये टॉपिक अच्छे समझ में आ गई हो। ECG की क्लिनिकल सिग्निफिकेंस भी मैंने थोड़ी सी बताने की कोशिश की, लेकिन इसकी एक्सप्लेनेशन हर वेव की अलग अलग क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है कि इस वेव के डिले से क्या हो सकता है, इस वेव के ना डिले होने से मतलब कि रैपिड होने से क्या क्या हो सकता है। हाइपरट्रॉफी मेजरली होती है, ischemia, hypertrophy of heart, myocardial infarction, coronary disruption और जो degeneration of myocardial tissue. I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई हो। कोई भी क्यूरी क्वेश्चन आपको हो तो कमेंट में बताएगा। और मेरे कुछ नोट्स हैं जो मैं बना रहा हूँ एनाटमी के, अगर आपको वो चाहिए हो तो आपने मुझसे कांटेक्ट करना है। इसके अलावा इनकी स्लाइड्स सब कुछ मेरे पास अवेलेबल है। Pharm D का मेरे पास प्रॉपर फर्स्ट प्रूफ का एक ड्राइव है जिसके अंदर सारा मटेरियल्स मैंने अपलोड किया हुआ है। अगर किसी को चाहिए तो मुझसे कांटेक्ट कर सकता है through my Insta, through my Gmail, through my WhatsApp. I hope आपको समझ में आई होगा और सब्सक्राइब ज़रूर करेगा, लिंक को शेयर कर देगा अपने Medicos के साथ। अ, अल्लाह हाफिज़।